हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel thesecretofinvesting में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक ipo की डिटेल्स के बारे में। देखने को मिलेगा कि नेक्स्ट वीक आपको ये मार्केट में लिस्ट होता हुआ नजर आ सकता है। और दोस्तों आप लोगों को क्यों अप्लाई करना चाहिए, कैसे ये आने वाले टाइम में आपको लिस्टिंग गेन दे सकता है और आगे आने वाले टाइम में आपको इस स्टॉक को होल्ड करना है या नहीं करना है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर चैनल पे पहली बार आए तो जरूर मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे आपको मार्केट की रेगुलर अपडेट्स दी जाती हैं, साथ ही साथ बहुत ही अच्छे स्टॉक्स बताने की कोशिश की जाती है। तो अभी तक अगर आपने चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो जरूर कर सकते हैं। ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें कंपनी की, तो आपको यहाँ पे नाम देखने को मिलेगा। कंपनी का नाम है ऑमनीपोटेंट इंडस्ट्री लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, कंपनी का अगर हम लोग कारोबार बिजनेस की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा Omnipotent Industry are primarily engaged in a business of supplying bulk and a package package bitumen. अब मेन जो ये इंग्रेडिएंट है, ये जो मटेरियल है, ये कहाँ यूज़ होता है वो जान लेते हैं। बेसिकली आपको ये मटेरियल यूज़ होता हुआ नजर आएगा हाईवे को बनाने में, जो बिल्ड की जाती है हाईवे, साथ ही साथ मोटरवेज, रेल नेटवर्क को बनाने के लिए, हाउस होल्ड में जो रूफिंग का काम होता है, जो छतें डलती हैं, वहाँ पे आपको ये यूज़ होता हुआ नज़र आता है। साथ ही साथ साउंड प्रूफिंग होती है, उसके लिए आपको यूज़ होता हुआ नज़र आएगा। वाटर प्रूफिंग में आपको यूज़ होता हुआ नजर आएगा। तो काफ़ी सारे एप्लीकेशन आपको इस इंग्रेडिएंट के देखने को मिल जाते हैं। जो इस कंपनी की स्ट्रेंथ है वहाँ पे अगर हम लोग फोकस करें तो आप लोगों को देखने को मिलेगा focus on procurement, sales and customer service, a strong relationship with business share stakeholder, in house dedicate processes and experiment and qualified teams. मतलब कि आप लोगों को ये नॉर्मली हर कंपनी में देखने को मिल जाती हैं। कुछ स्ट्रेंथ पॉइंट होते हैं जो ipo के लिए दिए जाते हैं। डेफिनेटली कंपनी काफ़ी छोटी है, मैं ज़रूर पहले बताना चाहूँगा कि कंपनी बहुत ही छोटी है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, आप मिलियंस में केवल आपको रेवेन्यू देखने को मिलेगा। और आप लोग देख सकते हैं कंपनी का प्रॉफिट बहुत ही छोटा है। 30 लाख का प्रॉफिट कंपनी ने लास्ट ईयर जनरेट किया 31 मार्च 2020 में। उसके बाद आप लोग देखेंगे यहाँ पे अब आपको 1 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट होती हुई कंपनी नजर आई। तो कंपनी ने प्रॉफिट में तो जंप एक साल में काफ़ी गुना करके दिखाई है, लगभग 3 गुना। तो इससे पता चलता है कंपनी में ग्रोथ है। और आप लोग देखेंगे ये ईयरली ग्रोथ काफ़ी शानदार आपको देखने को मिल रही है। सीधे सीधे आपको तीन तीन गुना प्रॉफिट में जंप यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है। तो डेफिनेटली आप लोगों को देखने को मिलेगा कंपनी पास्ट ईयर से काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ दिखा रही है और आने वाले टाइम में ये कंटिन्यू करती है तो डेफिनेटली आपको इसका gmp हाई देखने को मिल सकता है। फर्दर और डिटेल देखेंगे तो वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहले अगर हम लोग ipo की डिटेल चेक कर लें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ipo के जो ओपन होगा वो 16 नवंबर 2021, 16 नवंबर को होगा। ipo की क्लोजिंग डेट 22 नवंबर, साथ ही साथ फेस वैल्यू आप लोगों को देखने को मिलेगी नॉर्मली 10 जो होती है। ipo का प्राइस 63 रुपीज़ इक्विटी शेयर होगा। एक लॉट में 2000 शेयर आपको मिल जाएंगे। या दोस्तों वही चौदह पंद्रह हज़ार के बीच में आप लोगों का इन्वेस्टमेंट होगा अगर आप लोग एक लॉट पिक करते हैं। मैक्सिमम लॉट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। मैक्सिमम आप लोग 1,26,000 रुपये यहाँ पे लगा सकते हैं। लगभग 13 लॉट के आसपास आप लोग ले पाएंगे इसके। ipo की डेट ऑलरेडी हम लोग ने डिस्कस कर ली, क्लोजिंग डेट डिस्कस कर ली, अलॉटमेंट डेट आप लोग देख सकते हैं 25 नवंबर को जो शेयर्स हैं वो अलॉट किए जाएंगे। आपको पता चलेगा कि आपको ipo मिला है कि नहीं मिला है। अगर आपको ipo नहीं मिला होगा तो 26 नवंबर को रिफंड कर दिया जाएगा आपको अमाउंट जो आपका होल्ड होता है अकाउंट में वो आपको रिफंड हो जाएगा। उसके बाद क्रेडिट किए जाएंगे 29 नवंबर को, आपको लिस्टिंग देखने को मिलेगी 30 नवंबर को। जी हाँ दोस्तों, इस महीने के आखिरी हफ्ते में आपको यहाँ पे लिस्टिंग होती हुई नज़र आ जाएगी इस ipo की, और काफ़ी उम्मीद है कि इस ipo की लिस्टिंग काफ़ी अच्छी और धमाकेदार हो सकती है। अगर हम लोग इसके फाइनेंशियल देखें तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देखेंगे कंपनी के फाइनेंशियल काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिल जाते हैं। मिलियंस में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा 50 मिलियन, उसके बाद 100 मिलियन का रेवेन्यू जनरेट किया कंपनी ने। वही चीज़ ऑलरेडी मैंने प्रॉफिट बताया, प्रॉफिट कंपनी किस तरीके से जनरेट कर रही है। अगर हम लोग इसके देखें कैश फ्लो और रेशियोज देखें दोस्तों, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी की रिटर्न ऑन इक्विटी 86 की रिटर्न ऑन इक्विटी है, जो कि बहुत ही औसम मेरी नज़रों में मानी जाती है। 76 की, जो थोड़ी बहुत ज़रूर लास्ट ईयर से कम है, लेकिन ये भी औसम है। हम लोग नॉर्मली देखते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी अगर 15-20 के ऊपर होती है तो बहुत अच्छी होती है। इस कंपनी की 76 है। रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड 61.24 आपको देखने को मिल जाता है। रिटर्न ऑन एसेट भी काफ़ी अच्छा है 7.38 का। मतलब कि ओवरऑल कंपनी के जो रेशियोज़ हैं वो आपको काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलेंगे। कंपनी जो इनकम है वो भी आपको करती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे पैट देख सकते हैं ज़ीरो से 0.37 से 1.40, मतलब कि लगभग 30 लाख से 1.4 करोड़ के आसपास कंपनी का प्रॉफिट में जंप आया है। तो 279% का प्रॉफिट में जंप आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़ आपको ज़रूर थोड़ी बहुत इम्पैक्ट डाल सकती है। तो डेफिनेटली आप लोग इस कंपनी में ipo में लिस्ट कर सकते हैं, ipo के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको ipo मिल जाता है तो डेफिनेटली आप लोगों को इस कंपनी के फर्दर क्वार्टर रिजल्ट देखने पड़ेंगे। अगर आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो दोस्तों आप लोगों को देखना पड़ेगा कि आने वाले टाइम में कंपनी इसी तरीके से रिजल्ट देती है कि नहीं देती है। अगर डेफिनेटली अच्छे रिजल्ट देगी तो आप लोगों को कंपनी होल्ड करनी चाहिए, क्योंकि कंपनी का बिजनेस आपको मैंने ऑलरेडी बताया कि किस तरीके का बिजनेस है, कहाँ इसके जो प्रोडक्ट हैं वो यूज़ किए जाते हैं, और ज़्यादा कुछ खास आपको देखने को नहीं मिलता है। इंडस्ट्रियल लिमिटेड आप लोगों को देखने को मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, अगर हम लोग ऑफिशियल साइट पे जाएं इसकी तो यहाँ प्रोडक्ट में देख सकते हैं बिटुमेन, बेस ऑयल वगैरह, पॉलीमर और पीवीसी वगैरह बनाती है। तो नॉर्मल प्रोडक्ट है, बहुत सारे कॉम्पिटिटर हैं इस सेक्टर में। तो डेफिनेटली आप लोग को ये सब चीज़ें देख के लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर ये आने वाले टाइम अच्छा खासा परफॉर्म करती है तो आप लोग होल्ड करके चल सकते हैं, क्योंकि ऐसी कंपनियाँ जो छोटी होती हैं इनका कुछ पता नहीं होता है कि आगे चल के किस तरीके का परफॉर्मेंस करके दिखा सकें। तो आप लोग कंटिन्यू कर सकते हैं अगर इसके क्वार्टरली रिजल्ट आए। मोस्टली मुझको लगता है कि इसका GMP बहुत ही हाई रहने वाला है, तो इसके ipo के लिए आप लोग अप्लाई जरूर कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। पहली बार चैनल पे आए तो चैनल को SCRIBE जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।